नमस्कार, welcome to Exserviceman India YouTube channel. A huge number of pensioners, exserviceman and civil और डिफेंस pensioners pension ड्रॉ करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से। एसबीआई ने एक ऐसे ही सेवा लॉन्च किया जिससे आप घर बैठे आपका पेंशन का हर डिटेल्स को आप जान सकते हैं, जैसे कि आपका इस महीने में कितना पेंशन बना है, कितना डिडक्शन हुआ है, अगर आपका इनकम टैक्स कोई डिडक्ट हुआ है तो वो कितना हुआ है और कितना होना चाहिए, अगर आपका कोई इन्वेस्टमेंट है और उसका टीडीएस डिडक्शन किया वो कितना डिडक्शन हुआ है, आपको कोई एरियर्स मिलने वाला था वो मिला या नहीं, अगर मिला है तो कितना मिला और कितना मिलना चाहिए था, वो सारी डिटेल्स आपको घर बैठे आपका अपना मोबाइल फ़ोन से आप चेक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम चेक कर सकेंगे घर बैठे अपने मोबाइल से कि आपका पेंशन का सारे डिटेल्स। सो एसबीआई से जो लोग पेंशन ले रहे हैं उनसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आप सारी डिटेल्स को जान सकें। सबसे पहले हम बताएंगे कैसे आपको इस प्रोसेस में रजिस्ट्रेशन करना है और उसके बाद फिर रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो जो सुविधाएं एसबीआई प्रदान करती हैं, कौन कौन सा सुविधाएं हैं और उसका सारे डिटेल्स आपको लाइव डेमो दिखाएंगे। वीडियो में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर इस चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर आप सब्सक्राइब पहले ही कर चुके हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। सो, सबसे पहले देख लेते हैं कि इसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। रजिस्ट्रेशन करने के लिए SBI pension सेवा का जो वेबसाइट है उसमें आपको लॉगिन करना पड़ेगा, www.pensionseva.sbi। इसका लिंक मेरा इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट वेबसाइट में पहुंच सकते हैं या फिर आप अपना ब्राउज़र में टाइप करें www.pensionseva.sbi। जैसे आप वेबसाइट में एंटर करेंगे आपका एक होम पेज खुल जाएगा जिसमें लिखा रहेगा वेलकम टू पेंशन सेवा। उसमें देखिए ऊपर राइट कॉर्नर में चार बटन है, home, registration, sign in, how do I. तो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को जानने के लिए आप हाउ डू आई में क्लिक करें। अगर आप इसमें क्लिक करेंगे तो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आपको डिटेल में स्टेप बाय स्टेप लिखा होगा, तो उसको पढ़ के आप रजिस्ट्रेशन को कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप रजिस्ट्रेशन जो बटन है इस पर आप क्लिक करें। जैसे आप क्लिक करेंगे तो इस टाइप का एक इंटरफेस आपका सामने आ जाएगा। तो इसमें देखिए pensioners registration step one, step two and step three. Step one में आपको अपना यूज़र आईडी एक क्रिएट करना है। यूज़र आईडी आप अपने हिसाब से क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आपका जिस अकाउंट से, जिस एसबीआई अकाउंट से आपको पेंशन मिल रहा है उस अकाउंट का नंबर देना है, आपका डेट ऑफ बर्थ देना है, आपका ब्रांच कोड देना है जिस ब्रांच से आप पेंशन ले रहे हैं, और आपका उस ब्रांच में जो ईमेल आईडी दिया हुआ है आपका, वो ईमेल आईडी यहाँ पे देना है। जो भी डिटेल्स आप इसमें दे रहे हैं वो डिटेल आपका बैंक में जो डिटेल पहले से आपने दिया हुआ है उससे मैच करना चाहिए। अगर मैच नहीं करेगा तो आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा। ये सारे डिटेल्स जैसे आप भर देंगे तो आपका स्टेप टू में आ जाएगा। स्टेप टू में आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है जो कि आपका एट करेक्टर्स का होगा और पासवर्ड का जो नियम है न्यूमेरिक होगा, एक अल्फ़ाबेट जो है कैपिटल में होगा। उसके बाद आपको दो प्रोफाइल क्वेश्चन चूज़ करना होगा जिसका आंसर उसमें दिया रहेगा, वो भी आपको सिलेक्ट करना है। और ये जो प्रोफाइल क्वेश्चन है ये बाय the way आप कभी भूल गए अपना पासवर्ड या यूज़र आईडी तो इस समय इसको रिकवर करने में आपको मदद करेगा। जैसे आप रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे, एक ईमेल आपका नोटिफिकेशन आपका मेल आईडी में रजिस्टर्ड जो ईमेल है उसमें जाएगा और उसमें लिंक होगा। उस लिंक पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका एक्टिवेट हो जाएगा पेंशन सेवा का रजिस्ट्रेशन। फिर आप क्या करेंगे, नेक्स्ट आपको जाना है SBI पेंशन सेवा का होम पेज में जैसे जाएंगे उसमें देखिए ऊपर एक लॉगिन करके पेज है, उसमें क्लिक करेंगे तो उस पर क्लिक करते ही आपका ऐसे एक इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पे आपको यूज़र आईडी, पासवर्ड और ये कैप्चा देना है। ये देखिए आप जैसे लॉगिन बटन प्रेस करेंगे तो आपका नेक्स्ट इंटरफेस खुल जाएगा। अब देखेंगे इसमें क्या-क्या फीचर्स उपलब्ध है। देखिए फीचर्स में सबसे पहले आपको मिलेगा डैशबोर्ड। तो डैशबोर्ड जैसे खुलेंगे देखिए इस तरह का एक डैशबोर्ड आएगा जिसमें आपका बेसिक डिटेल्स होगा, आपका लास्ट पेंशन डिटेल्स होगा एंड अदर डिटेल्स होगा। और लेफ्ट साइड में जैसे आप देख सकते हैं डैशबोर्ड के बाद आपका profile details, certificate details, transaction details, arrear calculation sheet, pension slip, form 16, investment details, financial details and pension loan, ये सारे डिटेल्स आपको एक एक करके एक एक विंडोज़ में आपको दिखेगा। तो डैशबोर्ड में जो चीज़ है आपने देख लिया, इसमें आपका बेसिक डिटेल्स, आपका last pension details and other details आपको इसमें शो कर रहा है। और कोई लेटेस्ट जो नोटिफिकेशन है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, आप देख सकते हैं राइट साइड में नीचे। नेक्स्ट आप चलते हैं प्रोफाइल डिटेल्स में। जैसे आप प्रोफाइल डिटेल्स में क्लिक करेंगे तो आपका देखिए प्रोफाइल आपका इसमें शो कर रहा है, जैसे कैटेगरी ऑफ पेंशनर defence, PPO number, आपका नेम और आपका यहाँ पे सारे डिटेल्स है, आपका अकाउंट नंबर, पीपीओ नंबर, आपका ईमेल आईडी, पैन नंबर, आपका एड्रेस, ये सारे डिटेल्स इसमें शो कर रहा है। नेक्स्ट है आपका सर्टिफिकेट डिटेल्स। सर्टिफिकेट डिटेल्स में आपका पीपीओ बेसिक डिटेल्स शो करेगा, उसके नीचे होगा आपने लास्ट जो है पेंशन सर्टिफिकेट, लाइफ सर्टिफिकेट या फिर आपका employment सर्टिफिकेट आपने कब जमा किया और कब ड्यू है, वो सारी चीज़ डिटेल्स आपको दे देगा इसमें। देखिए यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं लाइफ सर्टिफिकेट उसका valid from and valid to दोनों डेट दिया हुआ है, यानी कि इस डेट का बाद आपको फिर से ये आपको लाइफ सर्टिफिकेट जमा करना है। अगर आप री एम्प्लॉयड है तो आपको employment सर्टिफिकेट जमा करना है। नेक्स्ट है आपका ट्रांजैक्शन डिटेल्स। ट्रांजैक्शन डिटेल्स में आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जितना भी पेंशन मिला हुआ है, उस आपका पेंशन जो क्रेडिट हुआ है, आपका कोई अगर एरियर क्रेडिट हुआ है, डी एरियर्स क्रेडिट हुआ है, OROP का एरियर्स क्रेडिट हुआ है और सेवन सी पी सी का कोई एरियर्स आपका ड्यू था वो क्रेडिट हुआ है, वो सारे डिटेल्स आपको इसमें मिल जाएगा। आप इसमें से चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है एरियर कैलकुलेशन शीट। अगर कोई एरियर आपका ड्यू था, जैसे कि आपका कोई रिवीजन था पेंशन का और कोई Gratuity revision, Commutation revision, OROP का रिवीजन या फिर किसी भी तरह का कोई रिवीजन था और उसके वजह से आपको एरियार्स आप जो है इंटाइटल थे, तो वो सारे डिटेल्स आपको इसमें मिल जाएगा। इस पर आप, आप एक रिपोर्ट जनरेट करके आप पीडीएफ में इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। नीचे जैसे बटन दिया हुआ है देखिए, एक्सपोर्ट टू पीडीएफ और व्यू और जनरेट रिपोर्ट, ये सारे बटन्स को आप क्लिक करके आप जो कैलकुलेशन शीट है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका पेंशन स्लिप। पेंशन स्लिप आपका इसमें किसी भी साल का किसी भी महीने का पेंशन स्लिप जब से ये डिजिटलाइजेशन हुआ है लगभग सात आठ साल तक का इसमें अवेलेबल है। वो सारे पेंशन डिटेल्स आपको मिल जाएगा, किसी भी महीना का चेक कर सकते हैं और उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। देखिए जैसे आप यहाँ पे मंथ एंड ईयर दे देंगे और यहाँ पे जैसे जनरेट करेंगे, हाँ आप इसमें डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड बटन दबाते ही आपका जो है पीडीएफ में इस तरह का आपका पेंशन डिटेल्स डाउनलोड हो जाएगा। तो पेंशन डिटेल्स में आपका सारे डिटेल्स है, हम्म, आपका Commutation कितना है, आपका आ, पेंशन ग्रॉस पेंशन कितना है, आपका अगर इनकम टैक्स कट रहा है तो वो कितना कट रहा है, सारे डिटेल्स पेंशन का रिलेटेड जो भी है आप इसमें देख सकते हैं। आपका Commutation रिस्टोर कब होगा, आपका एक से ज़्यादा Commutation है वो भी आपको शो करेगा इसमें, और आपका जो पर्सनल डिटेल्स है वो तो इसमें है ही, शुरू में ही आप देख सकते हैं। जैसे ये जो सारी चीज़ें हैं वो civil pensioners, defence pensioners, state government pensioners, किसी भी तरह का पेंशन जो भी एसबीआई से पेंशन ड्रॉ कर रहे हैं, ये सबके लिए एप्लीकेबल है। नेक्स्ट है फॉर्म 16। अगर आपको इनकम टैक्स फाइल करना है तो फॉर्म 16 बहुत ही ज़रूरी है। फॉर्म 16 के लिए आपको अभी बैंक का चक्कर लगाना नहीं पड़ेगा। आप आपका मोबाइल से या आपका घर पे लैपटॉप या डेस्कटॉप पीसी से आप फॉर्म 16 को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे लेफ्ट साइड में देखिए ये इंटरफेस बटन है फॉर्म 16, यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे आपका इस तरह का फॉर्म 16 इनकम सर्टिफिकेट एक खुल जाएगा। ठीक है, ये इनकम सर्टिफिकेट जो है आपका फॉर्म 16 ही है। इसमें आपका सारे डिटेल्स रहेगा, आपका एक साल का कितना इनकम था, हाँ, अगर कोई टीडीएस काटा है तो वो भी सारे डिटेल्स आपको इसमें मिल जाएगा। नेक्स्ट है आपका इन्वेस्टमेंट डिटेल्स। इन्वेस्टमेंट डिटेल्स में आपका कोई भी इन्वेस्टमेंट जो भी आप इन्वेस्ट किया यहाँ पे एसबीआई में, वो सारी डिटेल्स आपको इस पर मिल जाएगा। आपका कोई एफडी होगा या जो भी कोई आप स्मॉल सेविंग्स इन्वेस्टमेंट या लॉन्ग टाइम या शॉर्ट टाइम के लिए जो भी आप इन्वेस्ट किया, वो सारे डिटेल्स उस पर अगर टीडीएस कटा है तो वो भी इसमें मिल जाएगा। ये सारे डिटेल्स आप इस पर जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट है फिनेंशियल डिटेल्स में आपका पेंशन का जो डिटेल्स है वो आपको मिल जाएगा। जैसे कि जो भी आपका क्रेडिट हुआ है आपका अकाउंट में, जैसे PPO financial details, PPO financial details आप देख सकते हैं इसमें दिया हुआ है। इसमें आपका basic pension, DA, DA percentage, ये सारे डिटेल्स जो है, पीएसयू अगर ऑटोनोमस है तो उनका भी जो डिटेल्स है, जो अलग-अलग जो पे पेंशन कंपोनेंट्स है, वो सारे डिटेल्स इसमें आपका शो कर रहा है। आपका Commutation डिटेल्स, Gratuity डिटेल्स, ये सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है आपका पेंशन लोन। देखिए पेंशन पर आपको लोन मिल सकता है। अगर आपको लोन का ज़रूरत है तो इसमें, इस पर अगर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका एक अलग से विंडो खुल जाएगा। इसमें आपका लोन का पर्पस और जो भी डिटेल्स मांग रहे हैं, ये डिटेल्स अगर पुटअप करेंगे और सबमिट करेंगे तो आपका लोन आपको अप्रूव हो जाएगा और आपको कहीं ब्रांच में जाने का ज़रूरत नहीं है, किसी भी जगह में किसी से अप्रोच करने का ज़रूरत नहीं है। ऑटोमेटिकली आपका अकाउंट में लोन क्रेडिट हो जाएगा, वो अमाउंट आपका अकाउंट में आ जाएगा। बहुत ही आसान तरीका है ये सर्विसेज जो प्रोवाइड कर रहे हैं SBI पेंशनर्स का सुविधाओं के लिए। इस सर्विस को आप अगर उपलब्ध कर पाएंगे तो देखिए ज़िंदगी कितना आसान हो जाएगा। ना तो आपको एसबीआई का चक्कर लगाना पड़ेगा और इस दौरान जब सोशल डिस्टेंसिंग एक बहुत बड़ी इशू है तो आपको कहीं बाहर जाने का ज़रूरत ही नहीं है। आपको जो है किसी भी तरह का कोई रिस्क फैक्टर कुछ है ही नहीं, बाहर जाने का, इन्फेक्शन का कोई रिस्क नहीं है। घर बैठे आप इसको, इस सुविधा को उपलब्ध कर सकते हैं। तो ये था SBI पेंशन सेवा के बारे में सारी जानकारी है। इसके अलावा अगर आपको किसी तरह का कोई जानकारी अगर चाहिए तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए या फिर www.exservicemanindia.info इस पर क्लिक करके भी आप जान सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि ये वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो के अंत में आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।